आपका हमारे YouTube चैनल Smart Jobs में तो दोस्तों आज की जो विकिंसी आ रही है ये आ रही है आपके लिए Great Opportunity DRDO की तरब से अब देख सकते हैं जो हमारी स्टूडेंट जिसे पुलिस, आर्मी, DRDO ऐसे मतलब जो संस्थाइं हैं उनमें जाना चाते होंगे लेकिन कभी नभी क्या होता ह जब भी इनमें विकिंसी निकलते हैं हाइट की बज़े से काफी सारे स्टूडेंट रिजेक्ट हो जाते हैं बट वो स्टूडेंट हमारे इसी तरीकी के विकिंसी में जाना चाते हैं अकर जो स्टूडेंट हमारे इस तरीकी की विकिंसी जैसे हमारा जो भी देश की सेवा क ब्लोग को सच में समझ में आ जाएगा कि क्या कराता है बहुत अची रिकुड्मेंट है लिंकिन आप लोगों को पहली बार समझ में आ जाएगा कि हाँ apprentice करनी चाहिए तो हमें सिर्फ DRDO करनी चाहिए तो गाइस चलिए देख लेते हैं इस विकिंसी के बारे में और सबसे पहले चलिए मैं इसकी बारे में चीस बता देती हूं जो हमेशे हमारी student बोलते रहते हैं इसकी qualification देखिए इस के लिए और इंडिया के काईड़ेट अप्लाइ कर सकते कहीं से भी हैं आप लोग सभी इलिजिवल हैं दूसरा बाता करें और इसकित कर सकतें comment box में अपना qualification and branch मेंसी legal जिसे join video आप लोगों के qualification ब्राच्जिस से एब बाith करें गये इसके बाल बकंप सी की तो गयच यहां ना तो करता है मैरिट बिस अब देखी काई जादा स्टूडेंट रहते हैं अब या फिर यह भी हो सकता है डिपेंट करता है कि उस ट्रेंट पर आप लोगों का इंटर्व्यू होगा या नहीं वैसे नोटिफिक्शन मेंशन किया हुआ है कि आपका जो इंटर्व्यू घर बैठे होगा आपको तो चलिए मैं इसका नोटिफिकेशन आपको टालेग्राम चैनल पर प्रोवाइट कर दोंगी वहां से जाकर देख लिजिए अप्लाई लिंक भी पर आप लोगों को वहीं देदोंगी अप्लाई किस तरीक से करना पूरा प्रॉसेस बताऊंगी वीडियो का अ करता है डिया डियो मितलब डिफ्रेंस रिजर्श एंड डिवलोमाट और्गनाइजेशन काफी अच्छा रेक्विट्मेंट है एपरेंटिस रहने वाली है और एपरेंटिस हमेशा फ्रेशर कैनीडेट ही कर सकते हैं जो एक्स्पिरेंस होते हैं उनके लिए यह यह अपरें यहां सबसे पहले आप लोगों को दिया गया है जो आपकी कार्टीगरी ओके और आपका ब्रांच दिया गया है qualification vacancies and stamp it इस्पेड़िवलों के लिए बी एन बीटच वालों के लिए Computer Science electronics and Communication and Mechanical यह स्टूडेंट अप्लाइब कर सकते हैं साथी इससे relevant है वो भी apply कर सकते हैं बीई बीटेक होना चाहिए computer में इसी तरीके से बीई बीटेक electronics and communication में बीई बीटेक mechanical में तीन ब्रांच relevant होती है जैसे mechanical production, mechanical automobile, mechanical RAC यह सब ही eligible रहेंगे 9000 stipend दिया जाएगा यह परमंचली आपको stripe it दिया जाता है और जब year complete हो जाता तो उसके बाद आप लोगों को एक certificate पर पोवाइट किया जाता है उसके आधर पर आप लोग कहीं भी जॉब पास सकते हैं one year का experience होनी के बाद दूसरा जब भी DRDO में विकेंसी निकलती है तो आपको उस चीज़ का relaxation बिलता है technician यहाँ technician apprentice है यह है diploma वालों के लिए है civil वाले student computer science वाले electronics and communication and mechanical वाले eligible रहेंगे इन्ही branches से आप लोगों का diploma complete होना चाहिए अब बात करेंगे आपर diploma कितना साल का होना चाहिए तो 3 साल का हो या 2 साल का हो doesn't matter बस आप लोगों का diploma का होना चाहिए ओके यहां आपके वेकिंसे दी गई है आठ साथ मन्तली स्टाइपरेट दिया जाएगा next day trade apprentice IT वालों के लिए है IT में जैसे electronics, electrician, fitter, mechanist and carpenter, welder and diesel mechanic यह सभी आपकी branches रहने वाली है आप इसी तरीके से यहां पर IT आप लोगों नहीं कर रहा है इन trades से तो आप लोग इसके लिए eligible हैं आपकी अलग-अलग vacances दी गई है 7000 गाईस आपका यहां देखिए अलग-अलग दिया गया जैसे यह इन तीन जो आप लोगों की vacances है मतलब तीन trade के लिए 7000 स्टेप दिया जाएगा लेकिन इन से ऊपर जितनी में मतलब 3-4 trade है इनके लिए 7700 दिया जाएगा अलग-अलग दिया जाने वाला आप बात करें यहां पर application process की तो guys application process आप लोगों को link description में देती चाहेगी तो आपको इसका ज्यादा दिक्कत वाला बात नहीं है लास्ट आपको 2 September दिया गया है 2 September से पहले पहले आप लोगों को apply करना होगा apply का process बताने वाली हूँ है बढ़ इस से पहले हम लोग application process देख लेते हैं selection process यहां आप लोगों का होगा shortlisted के आधर पर जैसे अगर diploma में जितने marks गेन किये उसके आधर पर या फिर आई टिया यह फिर select हो जाएंगे और आपका appointment letter घर पर आ जाएगा या फिर mail के जरीए आपको दे दिया जाएगा ठीक है यह आप लोग को हो जाएगा देन आप लोगों को यहां किस तरीके से apply करना है वो भी जाना है apply करने के लिए सबसे पहले दिखिए सबसे first step बन जाने है क्योंकि first step के जर लिए कर लेना और यहां यह जो लिक दे रहा है इस लिंक पर करेंगे आई टेई वाले ओके तो आई टेई वाले इस लिंक पर करेंगे registration first step में आप जैसे मैंने सिर्फ वही जो वही document आप लोगोंने किया होगा submit वगएरा तो उसका PDF मतलब जो print होता है वो निकाल लेना print आप लोग का यहां पर करेगा अब देखिए यह जो आप लोग का पूरा फॉर्म है यह अच्छे से fill up करना है ठीक है simple form है जैसे photo लगाना है आप पर अपना जो भ पूरा form हैंड से बरना कहने का मतलब इसका जो है print निकलवाना फिर हैंड से पूरा बरना या signature करना या आप ठीक है उसके बाद आप लोग का अगर यह incomplete रह जाता तो यह reject कर दिया जाएगा ठीक है तो आप लोग इस चीज में यह ना कहें कि यह reject क्यों कर दिया क्योंकि तो अगरा लगा कि से रेडी कर लेंगे रेडी करने के बाद इसका एक अच्छा सा आप लोग फोटो कीजिए और आप लोग अपने डॉक्मेंट जैसे डॉक्मेंट में मार्कशीट आधार कार्ड पेंट कार्ड यह सभी आप लोग डॉक्मेंट अपने PDF बना ले PDF बना के ठीक है PDF बनाने के बाद यह इमेल डी दी गई है इमेल आइडी पर सेंट कर दें यहां पर दिया गया देख सकते हैं PDF फॉर्मेट ठीक है मस्ट पर सेंट कर देंगे आप लोगों के यह डॉक्मेंट जो है चैक होंगे और वहां से मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी तो इस चोटी चोटी अबडीट में आप लोगों को वहां पर इंफॉर्मिशन देती रहती हूं आप लोगों की कोई भी इंफॉर्मिशन ना शूटे आप लोग वहां पर जोइन कर सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में पिन किया गया है